नमस्कार, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में जहां पर आप और हम हर रोज टैरट और ऑरिकल के थ्रू जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है। आज के दिन किस तरह की सिचुएशंस, किस तरह की परेशानियां या चैलेंजेस हमारे समक्ष आ सकते हैं, ये सभी कुछ हम जान पाते हैं हमारी इन कार्ड्स की रीडिंग से। और इसके लिए हम एक से लेकर नौ mulank तक की रीडिंग करते हैं। न केवल हम गाइडेंस लेते हैं, सिचुएशंस जानते हैं, बल्कि जान पाते हैं उसकी रेमेडीज भी कि किस तरह, खाली अगर थॉट प्रोसेस चेंज करने से काम हो जाता है तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज अगर छोटी मोटी रेमेडी करनी चाहिए तो वो भी हम बताते हैं आपको। तो एक प्रकार से ये जो कार्यक्रम है ये आपका बहुत अच्छा मित्र है जो सुबह सुबह आपको आज के दिन के लिए गाइड करता है। तो आइए दोस्तों अपने कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन आगे बढ़ाने से पहले यदि आपको नहीं पता कि आपका कौन सा है mulank, एक उदाहरण देती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 11 यानी कि 11, तो एक और एक को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर दो, तो नंबर दो होगा आपका mulank. और आज की तारीख है 28 march 2024। आज की तारीख 28, दो और आठ को जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 10, जीरो को काउंट नहीं करेंगे, काउंट करेंगे नंबर एक को। तो आज की तारीख का जो mulank है वो है नंबर एक, जिसके स्वामी है सूर्य, अपने आप में बहुत ही पावरफुल प्लैनेट। तो आज क्या इंपैक्ट होगा एक से लेकर नौ mulank तक के जातकों पर, हम उस विषय पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले, क्योंकि पिछले कुछ एपिसोड से निरंतर हम जप ध्यान साधनाओं की बात करते आ रहे हैं और अभी तक हमने आपको बहुत सारी चीजें इस विषय में बताई हैं। आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने अपनी साधना कंप्लीट कर ली, आपने जो संकल्प लिया था सवा लाख जप का, तीन लाख जप का, यदि आपने उसे पूर्ण कर लिया है तो अब आपको आगे क्या करना चाहिए। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कंप्लीशन कैसे किया जाता है किसी भी साधना का, जैसे कि हम कहते हैं किसी भी कार्य का कि पूर्णाहुति होना, उसका कंप्लीशन होना। तो आपको क्या करना है कि जैसे एक उदाहरण के तौर पर अगर आपने सवा लाख जाप का अगर आपने संकल्प लिया था तो उसका ददांश भाग जो होता है, यानी कि उसका दसवां हिस्सा, तो सवा लाख का जो दसवां हिस्सा है उस हिस्से की कैलकुलेशन से आपको हवन करना है, यानी कि आहुति देनी है। और जो आपको आहुति देनी है उसमें उस मंत्र के अंत में आपको स्वाहा अवश्य ही बोलना है। और आपको क्या करना है कि अगर आप आरंभ करते हैं हवन का, तो ऐसे में आपको क्या करना है कि वहां पर आप ओम अग्नि देवताय नमो नमः उनका आवाहन करके आपको सात बार घी की आहुति कम से कम वहां डालनी है और उसके बाद आपको अपने आगे का हवन पूजन आरंभ करना है। और जब आप कंप्लीट कर लेते हैं, ददांश भाग को आप कंप्लीट करते हैं, तो उसी के ददांश का जो है वो आपको क्या करना पड़ता है, मार्जन और तर्पण भी करना पड़ता है। तो उसके बाद जब आप कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है, कंप्लीट कर लेते हैं, तो फिर पूर्णाहुति भी की जाती है। तो इस प्रकार से आप जो है किसी भी साधना को संपूर्ण कर सकते हैं। देखिए छोटा सा हमें समय मिलता है इन विषयों को बताने का, और ये विषय इतने छोटे समय में बताने के लिए तो नहीं है, लेकिन हाँ कुछ इनसे जानकारी हम आपको दे सकते हैं। विशेष अधिक जानकारी के लिए आप अपने गुरु से या किसी एक्सपर्ट से संपर्क कर सकते हैं। आइए दोस्तों बिना देर के कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और जानते हैं mulank एक के लिए हमें आज परमात्मा क्या गाइड कर रहे हैं 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank एक के लिए हमको कहा जा रहा है, एस ऑफ कप्स का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आप बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी महसूस करेंगे। भावुकता में भी आप है ना, कुछ आज आप इमोशनल रह सकते हैं, लेकिन वो इमोशंस पॉजिटिव होंगे, आपको आगे बढ़ाने में आपकी सहायता करेंगे। हो सकता है कि आज आप बहुत इंस्पायर हो अपने किसी पुरानी बात को लेकर या ऐसे किसी व्यक्ति की ब्लेसिंग को लेकर जिन्होंने आपसे कहा हो कि हम खड़े हैं पीछे, आप आगे काम करो। ऐसी किसी चीज़ को लेकर आप बहुत ओवरवेल्म्ड और बहुत अच्छा महसूस आज आप करने वाले हैं। कुल मिला के मैं बात करती हूँ तो आपके संबंध आज जो हैं वो सुधरेंगे, आपके संबंधों में जो है मिठास आएगी, नज़दीकियाँ बढ़ेंगी और कुल मिला के आपका साथ लोगों को आज अट्रैक्ट करेगा और लोग आपको पसंद करेंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank दो के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank दो के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, देखिए दो कार्ड्स आ रहे हैं, पहला है जजमेंट का, दूसरा है एट ऑफ पेंटेकल्स का। देखिए एक मेजर कार्ड है, ठीक है, मेजर आर्काना का कार्ड है और वो आपको बता रहा है कि आज का जो दिन है आप अपने हायर सेल्फ के साथ कनेक्शन महसूस करेंगे। आज आप जो भी कोई काम करेंगे उसमें टॉप ऑफ द वर्ल्ड जाके आप काम करेंगे, बहुत हाई फील करेंगे। कोई बड़े पद की प्राप्ति हो सकती है, प्रमोशन हो सकता है या कोई बड़ी जिम्मेदारी आपको दी जा सकती है और वो जो भी आप काम करेंगे उससे आपको फाइनेंशियल बेनिफिट्स बहुत अच्छे होने वाले हैं। तो कुल मिला के आज का जो दिन है, मेहनत तो आप करेंगे लेकिन मेहनत का सुखद परिणाम भी प्राप्त करेंगे। तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज आज आपकी बढ़ सकती हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank तीन के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank तीन के लिए हमको कहा जा रहा है, फिर से दो कार्ड्स आए हैं और पहला आ रहा है टेन ऑफ वेंड्स का, दूसरा आ रहा है थ्री ऑफ पेंटेकल्स का। आज के दिन आपकी यात्रा होती दिखाई दे रही है कि आप यात्रा पर आज जा सकते हैं और ये जो यात्रा है ये व्यापारिक दृष्टि से आपको बहुत लाभ देने वाली है। कुल मिला के आपको सपोर्ट मिलेगा, आपकी टीम के साथ आप किसी ऐसी यात्रा पे जा सकते हैं जहां पर आप एंजॉय भी करेंगे लाइफ को और साथ ही साथ अपने काम पर भी ध्यान देंगे। तो कुल मिला के आज का जो दिन है वो बैलेंसिंग का है प्रोफेशनल लाइफ और आपकी पर्सनल लाइफ के बीच में, और जो ट्रैवल है वो ट्रैवल दिखा रहा है आपके बेनिफिट्स। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank चार के लिए हमको कहा जा रहा है नाइन ऑफ वेंड्स का कार्ड है। एनर्जी बहुत अच्छी है आपकी, लेकिन बहुत ज़्यादा कहते हैं ना सोच विचार करके किसी चीज़ में आप आगे बढ़ रहे हैं। सब कुछ है आपके पास, you are capable of everything, यहाँ तक कि एनर्जीज है, सब कुछ है, फिर किस चीज़ को लेकर सोच रहे हैं? एक्शन पार्ट पे ध्यान दीजिए। आज का दिन आगे बढ़ने का है, आज का दिन अपनी विचारधाराओं को चरितार्थ करने का है। जो कुछ आपने सोचा था, जो कुछ आज आपने प्लानिंग की थी, उसको में आपको आगे बढ़ने का दिन है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं mulank 5 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank 5 के लिए हमको कहा जा रहा है the magician का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है आज का जो दिन है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा और पावरफुल रहने वाला आपके लिए, मैजिकल रहने वाला है आपके लिए। कुल मिला के आज के दिन ब्रह्मांड की दिव्य शक्तियां आपको फुल सपोर्ट कर रही हैं। आज के दिन आपकी एनर्जीज इतनी अच्छी हैं कि जो मैनिफेस्ट आप करेंगे, जिसके बारे में सोचेंगे, उसी कार्य को आप चरितार्थ कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। मैनिफेस्टेशन is very good. तो आज के दिन आपको क्या करना है, केवल उसी बात पर आपको सोचना है, ध्यान लगाना है जिसे आप पूर्ण करना चाहते हो, जिसे ज़िंदगी में हासिल करना चाहते हो। तो ऐसे में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इतनों सा भी नेगेटिव थॉट प्रोसेस आपके माइंड में ना आए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 6 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank 6 के लिए हमको कहा जा रहा है डेथ का कार्ड है, डेथ एंड रीबर्थ। आज के दिन कुछ नया आप करने वाले हैं, कुछ नया, समथिंग न्यू। मे बी आपका जो पुराना थॉट प्रोसेस है, पैटर्न है, वो खत्म हो जाए, पुराने आपकी विचारधारा, सोच विचार खत्म हो जाए और कुछ नया आप तैयार करें। अपने बिजनेस में आप कुछ नया कर सकते हैं, किसी नए तरीके को अपना सकते हैं, नई चीज़ों पर काम कर सकते हैं। और पुरानी हर वो चीज़ जो आपके लिए ठीक नहीं है वो आज आपकी ज़िंदगी से बिल्कुल कंप्लीटली जा रही है और उसे जाने दें, चाहे वो कोई व्यक्ति हो, कोई वस्तु हो, कोई घटना हो, एनीथिंग। आपके लिए कभी कोई चीज़ बहुत महत्व रखती होगी, लेकिन आज जो है हो सकता है कि वो आपके लिए ठीक ना हो आने वाले समय के लिए, क्योंकि हम हर समय आगे बढ़ते हैं, ग्रो करते हैं। आपके लिए आज ग्रोथ का टाइम है और ये जो ग्रोथ जब होती है और पुरानी चीज़ें जब छटती हैं, ट्रांसफॉर्मेशन होता है, थोड़ा सा बेचैन हो सकते हैं, थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए आपकी बेहतरी के लिए है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 7 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 मार्च 2024 के लिए। और mulank 7 के लिए हमें गाइड किया जा रहा है, हमसे कहा जा रहा है नाइट ऑफ वैंड्स का कार्ड है, एनर्जी बहुत अच्छी है, युवा ऊर्जा है, बड़े से बड़े कार्य को बहुत ही आसानी से पूर्ण कर लेंगे, बड़े से बड़े टास्क आसानी से आप कंप्लीट कर लेंगे। आज की जो एनर्जी है कुछ डिफरेंट आप करने की सोचेंगे। हो सकता है कि आपका जो मेन प्रोफेशन है उसके अलावा कुछ पार्ट टाइम आप करने का भी सोचें और ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपके समक्ष आ सकती हैं। आज आपको किसी मांगलिक उत्सव में भी पार्टिसिपेट करने को मिल सकता है, या फिर परिवार या मित्रों के साथ है जिनको आप प्यार करते हैं और जो आपको प्यार करते हैं उनके साथ आपको एक अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 8 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 28 मार्च 2024 के लिए।
और mulank 8 के लिए हमको कहा जा रहा है टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आज किसी चीज़ को लेकर निराश हो जाएंगे आप। जो भी कुछ आपने सोचा था ऐसा हो, ऐसा हो, ऐसा हो, अपने मन मुताबिक कार्य नहीं होगा, तो ये चीज़ थोड़ी सी आपको परेशान कर सकती है। साथ ही साथ किसी तरह का चैलेंज आपके समक्ष आ सकता है और उस चैलेंज से आप जाने की, भागने की सोचेंगे तो डिवाइन आपको क्या गाइड कर रहा है, भागना किसी चीज़ का सोल्यूशन नहीं है। आज के दिन कोशिश कीजिए कि यात्रा को आप टालें। अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो ड्राइव आप ना करें, थोड़ा सा इस बात का ख्याल रखें। थोड़ा एक दुख, किसी प्रकार की तकलीफ, बेचैनी आज बनती दिखाई दे रही है और आपके मन मुताबिक कार्य नहीं होगा तो उस चीज़ से आप जाना चाहेंगे तो वो भी चीज़ नहीं होनी चाहिए। आपको डिवाइन कह रहा है हारना नहीं है, परिस्थिति से लड़ना है और ओवरकम आपको करना है। आपको क्या करना है कि आज के दिन आप संध्या के समय विशेष तौर पर जो भी आपके इष्ट देव हैं जिनकी आप उपासना करते हैं उनके समक्ष आप चार मुख का दीपक जलाएं जो कि चारों दिशाओं को रिप्रेजेंट कर रहा है, और उसके बाद आप अपनी परेशानी, अपनी हर चीज़ उनके समक्ष कहें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, आज 28 march 2024 के लिए। और mulank 9 के लिए हमको कहा जा रहा है, नाइन ऑफ वैंड्स का कार्ड है, कहा जा रहा है कि आपको पता है कि आगे क्या करना है, you know the path, ठीक है, आपकी प्लानिंग्स आपने कर रखी हैं, सब कुछ है, लेकिन आगे क्यों नहीं बढ़ रहे हैं? आपको क्लियर कहा जा रहा है सब कुछ आपके पास आज available है, बस आपको आगे बढ़ना है और अपने मुताबिक आपको कार्य करना है। आपकी ऊर्जाएं आज की बहुत अच्छी हैं, महिलाओं की तरफ से आपको आज विशेष सपोर्ट मिलने वाला है। हो सकता है कि आपकी माताजी जो हैं उनका आशीर्वाद आज आपको मिले। तो कुल मिला के स्त्री पक्ष से आपको कहा जा रहा है कि किसी का भी आपको अपमान नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। आपका दिन शुभ हो। तो ये थी रीडिंग हमारी आज 1 से लेकर 9 mulank तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।